आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरे YouTube channel CK Hindi Sagar में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अध्याय तीन, आप भले तो जग भला आप लोग पढ़ रहे हैं। अध्याय तीन यह चल रहा है। पार्ट एक आप लोग पढ़ चुके हैं। part 2, part दो अब आप लोग पढ़ेंगे। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं भली भांति आप लोग यहाँ तक पढ़ चुके थे, अब आप लोगों को यहाँ से पढ़ना है। तो देख रहे हैं आप सभी लोग, मैं समझ गया बाबूजी, ये किसने बोला? पृथ्वी सिंह ने बोला। मैं समझ गया बाबूजी, पृथ्वी सिंह ने मुस्कुराकर कहा। यह बात पृथ्वी सिंह ने मुस्कुराकर कहा। आगे की कहानी यहाँ कहने की जरूरत नहीं है। आगे की कहानी मतलब इसके आगे बात हमें मत बोलिए कोई चीज़, पर इसमें बापू के प्रेममय व्यवहार की एक झलक मिल जाती है। मतलब इतना बोल देते हैं तो एक झलक दिख जा, दिख जाती है कि बापू कितने प्रेमी हैं। उन्होंने अपने प्रेम और सहानुभूति से, अपने प्रेम और सहानुभूति से कितने ही व्यक्तियों को अपनी ओर खींचा था। किसने? बापूजी ने। अपने प्रेम से, अपने सहानुभूति से। सहानुभूति क्या होता है? जैसे किसी, जैसे कोई पीड़ा में है, आप उसे दिलासा दे रहे हो, ये क्या है? सहानुभूति। सहानुभूति से कितने ही व्यक्तियों को अपनी ओर खींचा था। बापू कड़ी से कड़ी आलोचना कर सकते थे, कड़ी से कड़ी आलोचना यानी टिप्पणी कर सकते थे और करते भी थे, पर हंस कर ऐसे नहीं करते थे। टिप्पणी किसी भी करते थे, किसी बोलते थे तो कैसे बोलते थे बापूजी? हंसकर, मीठी चुटकियां लेकर, जैसे ऐसे चुटकियां लेकर अपना प्रेम दर्शाकर, अपना प्रेम दर्शाते थे। अमेरिका के मशहूर लेखक इमरसन के जीवन की एक घटना याद आती है। देख पा रहे हैं सभी लोग, एक घटना याद आती है। उन्हें गाय पालने का शौक था। किसे? इमरसन को। इमरसन कौन है? अमेरिका का मशहूर लेखक। इसलिए गायें और नन्हे बछड़े उनके मकान के पास एक कुटी में रहते थे। देखिए बहुत ज़बरदस्त कहानी है, बहुत बहुत ज़बरदस्त कहानी है, ठीक है। नन्हे बछड़े उनके मकान के पास एक कुटी में रहते थे, मतलब वो लोग मकान रहते थे लेखक, और जो उनके ब, जो बछड़े थे वह कहाँ रहते थे? बगल में एक कुटिया थी, ठीक है, उसमें रहते थे। कौन कौन? गाय और बछड़े। आगे देख सकते हैं, एक बार जोर जा, एक बार जोरदार, जोर की बारिश, ठीक है, एक बार जोर की बारिश आने वाली थी।
सभी गाय तो झोपड़ी के अंदर चली गई। अब देखिए, बारिश आने वाली थी, सभी गाय कहाँ चली गई? झोपड़ी में चली गई। फिर क्या हुआ? पर यानी परंतु परंतु एक बछड़ा बाहर ही रह गया। बछड़ा बाहर रह गया। इमरसन और उनका लड़का दोनों मिलकर उस बछड़े को पकड़कर खींचने लगे। ठीक है ना, खींचने लगे। फिर क्या हुआ कि वह कुटी में चला जाए, मतलब इसलिए खींच रहे थे ताकि वह कुटी में चला जाए। पर ज्यों ज्यों परंतु जैसे जैसे उन्होंने जोर से खींचना शुरू किया, त्यों त्यों वैसे वैसे बछड़ा भी सारी ताकत लगाकर, सारी ताकत लगाकर पीछे हटने लगा। अब लेखक सोच रहे हैं कि इस बछड़े को हम ले जाके अंदर कर दे कुटिया में, लेकिन लेकिन बछड़ा क्या कर रहा है, वह पीछे भाग रहा है। अब सोचिए, बेचारे इमरसन बड़े परेशान हुए। इतने में उन्हीं बूढ़ी, इतने में उनकी बूढ़ी नौकरानी, किसकी? इमरसन की, उनकी बूढ़ी नौकरानी उधर से निकल निकली, किधर से? उसी बगल से, उधर से निकली। जैसे ही उसने यह तमाशा देखा कि बछड़ा पीछे जा रहा है, ये लोग आगे खींच रहे हैं, ये तमाशा देखी कौन? नौकरानी। नौकरानी कैसी थी? बूढ़ी थी। वह दौड़ी आई और अपना मुंह और अपना अंगूठा, ठीक है, और अपना अंगूठा बछड़े के मुंह में प्यार से डालकर, ठीक है, वह दौड़ कर आती है बूढ़ी औरत, फिर क्या करती है? अपना अंगूठा किसके? बछड़े के मुंह में प्यार से डालती है। क्या? अपना अंगूठा बछड़े के मुंह में प्यार से डालती है। उसे झोपड़ी तरफ ले जाने लगी। कहने मतलब जो उसका अंगूठा है वह बछड़े के मुंह में डाल देती है और फिर बछड़ा क्या करता है? वह प्रेम से झोपड़ी में जाने लगता है। तो देखिए यहाँ से फिर से वह यहाँ देखिए अपना बछड़ा, अपना अंगूठा बछड़े के मुंह में प्यार से डालकर उसे झोपड़ी तरफ ले जाने लगी। बछड़ा चुपचाप कुटी के अंदर चला गया। कहने मतलब यदि किसी पशु को भी यदि प्रेम से कहेंगे तो वह भी आपकी बात मानेगा। तो भाई अब इंसान को कहेंगे तो तो मानेगा ही। जब इंसान प्रेम का भूखा है तो पशु भी प्रेम के भूखे हैं। भाई इंसान तो भूखे हैं तो पशु भी तो भूखे होंगे, उनकी बात कौन समझता है? तो इसलिए आप लोग से निवेदन है कि यदि कोई पशु है तो उससे भी प्रेम से पेश आएँ। चलिए आगे देख सकते हैं, इस बात को समझेंगे, आगे चलते हैं। वह अनपढ़ नौकरानी किताबें और कविताएं लिखना नहीं जानती थी। कौन? वह बूढ़ी नौकरानी। पर परंतु परंतु व्यवहार कुशल अवश्य थी। मतलब उसके अंदर व्यवहार बहुत अच्छा था, व्यवहार कुशल थी, मतलब उसका व्यवहार बहुत अच्छा था।
और जब जानवर भी प्रेम की भाषा समझते हैं तो फिर मनुष्य क्यों ना समझेंगे? भाई जानवर समझते हैं बात प्रेम का, तो मनुष्य तो समझेगा ही ना। कल हमारे मित्र का रसोइया बिना खबर दिए ही चला गया। ठीक है, लेखक कर रहे हैं, कल की बात है, हमारा रसोइया जो था वह बिना खबर दिए चला गया। फिर क्या हुआ? बेचारा करता भी क्या, मतलब चला गया, बेचारा करता भी क्या? सुबह से शाम तक उसको महाशय की डांट खानी पड़ती थी। मतलब हमेशा भाई सेठ हैं तो डरबे करेंगे नौकर को, बार बार डांटेंगे। ठीक है, देखिए आप लोग अठारह पेज को पढ़ चुके हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं क्या मनोरम चित्र है। ठीक है, अब आपको ले चलते हैं अगले पेज पर। देखिए अगला पेज आपका आ रहा है, देख पा रहे हैं सभी लोग जी। देखिए प्रारंभ कर रहे हैं फिर से अगले पेज का। तूने आज दाल बिल्कुल बिगाड़ दी। क्या बोले महाशय, क्या बोले उस नौकर को जो नौकर बिना बताए निकल गया? तूने आज दाल बिल्कुल बिगाड़ दी, उसमें नमक बहुत डाल दिया। अरे बेवकूफ़, तूने साग में नमक ही नहीं डाला। अरे वाह, जली रोटी कौन खाएगा, जली रोटी कौन खाएगा रे, ऐसा बोल रहे हैं। सोचिए नौकर को ऐसा बोल रहे हैं तो बेचारा नौकर क्या करेगा। आदि की आदि की झड़ी लगा रखी थी, मतलब ऐसी बातों की एकदम झड़ी लगा दिए थे, ऐसी कोई बात ही नहीं थी जो न बोले, सब बोलते रहे थे। जब कोई चीज़ जरा भी बिगड़ जाती, जब कोई चीज़ जरा भी बिगड़ जाती तब तो उसे दिल खोलकर डांटा जाता है। अब भाई जरा सा बिगड़ गया तो क्या करेंगे, तब उसे दिल खोल कर एकदम अच्छे से क्या करेंगे, डांटते हैं। पर अच्छा भोजन, पर अच्छा भोजन बनने पर कभी तारीफ के दो शब्द नहीं बोले जाते। नौकर है, अच्छा काम कर रहा है तो उसे कभी कहेंगे कि ये अच्छा नहीं कर किया है, कभी नहीं बोलेंगे। लेकिन अगर एक दिन गड़बड़ कर दिया तो कहेंगे ये बुरा है। जैसे घर में जो खाना बनाने वाली होती हैं वह प्रतिदिन खाना अच्छा बनाती है, अगर एक दिन नमक कम पड़ गया तो न जाने कितने प्रकार की बातें बोलेंगे। देखिए, अरे वाह, तारीफ कर देने से उसका दिमाग चढ़ जाएगा, मतलब दिमाग खराब हो जाएगा? नहीं, तारीफ करने से दिमाग उसका अच्छा होगा। दिमाग चढ़ना मतलब दिमाग खराब होना। मेरे मित्र कह देते, मेरे मित्र कह देते ठीक है, तो भी वह आदमी उस उसके भी दिल है। अगर मेरे मित्र कह देते भाई ठीक है कोई बात नहीं, तो वो भी वो भी क्या है बेचारा, उसका भी दिल है। बेचारा कुछ रुपए का नौकर यंत्र, कुछ कुछ रुपए का नौकर यंत्र नहीं बन सकता। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है, तो वह भी तो आदमी है, उसके भी दिल है, बेचारा कुछ रुपए का नौकर यंत्र नहीं बन सकता। तंग आकर भाग जाने के सिवाय और क्या चारा था। तंग आकर भाग जाने के सिवा और क्या चारा था। भाई परेशान हो जाएगा, अब नौकर तो मशीन तो बन सकता नहीं। कहने का मतलब यह है कि उनकी किसी से नहीं बनती, उनकी किसी से नहीं बनती, न मित्रों से, न ऑफिस के कर्मचारियों से और न घर के नौकरों। विचार आदर्श देखिए छूट रहा है, न घर के नौकरों से। उस पर भी मज़ा यह है कि वे अपने ज़िंदगी और विचारों से पूरी तरह संतुष्ट हैं। मतलब जो वह हैं, वह न उनका बात जमता था मित्र से, न ऑफिस के कर्मचारी से, न घर के नौकर से। उनको यह सब अच्छा लगता था और उनको लगता था कि हमारी ज़िंदगी क्या है, पूरी तरह संतुष्ट है। वे मानते थे कि उनका जीवन आचार और विचार आदर्श है। वे अपने आप को इतना मानते थे कि मेरा सब कुछ अच्छा है। अब आगे देखेंगे, दूसरे लोग जो उनका सम्मान नहीं करते मूर्ख, मतलब उनकी सोच थी कि जो हमारा सम्मान नहीं करेगा करेगा वह क्या है, मूर्ख है। आगे देखिए, ग्रीस के महान ग्रीस के महान संत सुकरात ने सुकरात ने एक बात बड़े पते कही थी, एकदम सच बोले थे। क्या? जो मनुष्य मूर्ख है वह जानता है कि वह मूर्ख है, वह ज्ञानी है। देखिए बहुत बड़ी बात है, जो मनुष्य मूर्ख है उसको पता है कि मैं मूर्ख हूँ, यदि ऐसा है तो वह क्या है, ज्ञानी है, यानी उसके पास ज्ञान है। देखिए आगे, जो मूर्ख है, जो मूर्ख है और नहीं जानता कि मूर्ख है, वो सबसे बड़ा मूर्ख है। ठीक है, आगे देखेंगे, अच्छा हो सुकरात के इस विचार को मेरे मित्र अपने कमरे में लिख कर टांग ले, उनसे यह कहने का साहस कौन करे। यह टांग ले मित्र, मेरे मित्र टांग ले, लेखक कर रहा है कि मेरे मित्र टांग ले, लेकिन मेरे मित्र क्या है, अपने को अच्छा समझते हैं, बेचारे नौकर को डांट देते हैं और अपने आप को बहुत संतुष्ट समझ रहे हैं कि मैं बहुत खुश हूँ। तो वहीं लेखक कह रहा है कि यदि सुकरात की बात अगर मित्र अपने कमरे में टांग लेंगे ना तो बहुत अच्छा उनका होगा, लेकिन ऐसा कहने का साहस किसी के पास नहीं है। तो कक्षा आठ के विद्यार्थी, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, आप भले तो जग भला का जो नाम है अध्याय का, आप लोग पढ़ चुके हैं। देखिए इसके लेखक कौन है, श्रीमन नारायण। श्रीमन नारायण नारायण, भूल जाइए नहीं, ठीक है। आप लोग वीडियो को रोक करके शब्दार्थ को लिख लेंगे, जैसा कि सभी लोग देख पा रहे हैं। आप सभी लोग वीडियो को रोक कर देखिए, साफ हो रहा है, साफ हो गया। वीडियो को रोक करके आप सभी लोग शब्दार्थ को लिख लेंगे। जल्द ही मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे।